कि अख्चे को चपाल से सीट कर गया है हम बहुत मश्गूर हैं पुकाज़ी अप्यार पाकिस्तान कि यो ने अपाल कि अवाले से बहुत अर्से बाद को यहक्ता प्रेत अप्री बाद माद के अहमार किया और आज के पाकिस्तान में अपाल को फिट से रेलिवर्ट करने के एक बहुत भी उंदर गोशिश की जिस पर शेड़िन साब एनाम अजब जावेश साब और बहुत मबारबाद के मुस्ताइब हैं और साथ साथ पूरी एक अप्यार्ट भी आप्यार्टी टीए हुए प्रड़िक्स के लिए उसका नाम है इसका अन्वान है पच्छों का अप्वाल ने अपने लिखने के इक्तिदाई बच्छों से की उप्तिदाई नसमें पच्छों के हमाले से ही थी तो मैं अपने पहले दारुट करा दूँ बड़े सीडियन लोग मेरे दाएं और बाई जानी पेढ़ें हैं रॉक्टर इसकार बोकर साथ किसी दारुट में मौतार नहीं है सतर से जादा बच्छों के हमाले से किताबों के मुसंदिब हैं और अकबाल के हमाले से इनके अपनी एक किताब भी मौझूद है दावा एकेडमी में 25 सान तक बच्छों के अदब के तरवीज और शाद का काम करते रहें और आज जी बताएंगे हमें कि अकबाल बच्छों को क्या पैगाम देना चाहता है मेरे दूसरी तरफ हातिर सुद्धी की साब पेढ़ने हैं इन्होंने बच्छों के लिए बहुत ही उंदा नजब लिखी है और कानिया भी लिखी है और कॉलमेश भी है, इनके एकनाज मुझे बहुत ही पसंद है, ये बात समझ में आई नहीं, और अम्मी ने समझाई नहीं, मैं कैसे मिठी बात करूँ, जब मैंने मिठाई खाई नहीं, आपी भी पकाती है हलवा, तेर वो क्यों हलवाई नहीं, ये बहुत लंबी नजम है, ब पड़ी उद्धा नजम के लिखते हैं, मैंने एकल इस प्रोड़ां के वाइन सीनी को भी सर्च करने के लिए इंटी नहीं पुड़ी, पतर ही कुछ को पच्छों को चाहसे शोग देना चाहिए, मेरी जादी रहा है, अभी ये मुल्क बेहां पर दरक्की करेगा, पर जब न नहीं है, और मैंने सोचा कि वागई सुच देर नाटक जारी रहेगा, और ये बात मैंने इस भी कही कि शायर और अधीब जो मुस्तविल का मनजर नामा केशते हैं, वो कोई पॉलिडिशन नहीं केश सकता, वो कोई साइसदान नहीं केश सकता, तो शायरों और अधीबों को ये बात इसे गरमा, क्योंकि है बहुसे बात जादा, ये बात जानाच्व में। आगारे हमें और अधीबू भी जाल शामिर की मेटाफोर लो इसमाल किया कोई दूसी राही नहीं एक्पाल का बुनियादी दएक रोजेवानों से था लेकिन क्या अखबाल और किसी हमारे से बच्छोर शाहर भी नाप जा सकता है या बच्छोर का हमारे से फिक्टर भी इस बारे में मैं एक ताहर से जजारी से रूमें कुछ उश्की दारे हैं आप लोगो तो मालू है कि इलमा इकबाल की जायफ पदाइश सेयाल कोड़ और मेरा तालग भी स्याल कोड़ तो अच्चों के लिखने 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 के लिख कि शायरी दिखते हैं कि सुम्त मुल्बा के वाले से और लोग कहते हैं और हम भी मेसुद करते हैं कि एकबाल आज का नहीं बलकि आने वली सभीयों का शायर है कि वो वो ख्यालाद जो अभी हम देखते हैं कि वो हमारे ख्यालाद से आगे के हैं ये एकबाल वो अजाद है कि वो आने वली सभीयों का शायर है और हमेशा हर दौर में जब मुझे सी बाइटी पर उनते हैं बाद की शायरी के हमें एक अजाम एक होसला देती है बच्चों के हमें जब मक्री और मक्री इसके होब तो बच्चों के हवाले से उनके मजाच के मताबक इसके के अफ़ाद में एक बाद की मताबक लिए के हवाले से एक अदम देने के लिए और आगे बढ़ने के लिए एक करदार तखली किया शाहीं का यह शाहीं वो एक परिंदा है कि जो बलंद परवाजी होता है वो कहीं अपना नश्यमा नी बनाता और यह पैगाम जो हर दोर के जो नौजवान हैं बच्चे और बच्ची हैं उनके लिए पैगाम और मेसेज है कि हमें हर किसम के मुश्टल हालात में आगे से आगे बढ़ना है आज जो हालात हैं जैसे अभी हमारे मीश्टल बजारे से यह मुखतले अद्वार में यह हालात रहे हैं मगर वो दॉर्टा जब पाकिश्टान बना था तो लावनों को पिन करने के लिए सामन पिन ही होती थी तो यह जो पीकर के ग्रफ के सर्क्राइब में कुछ से पिंट अपने हैं अगर आज हम दुनिया की जा है वो आट बड़ी कुछे हैं एटमी उसमें हमारा शमार होता है दुन यह जाएं के दुने एक उसके शुकर शुकर है कि तुरी दुनिया में जहाँए पाकितान का नाव करने के खालने के लिए व्मारी नए नशल आपके साथ्टान का कवांटम के प्रचा को पुत्रिए हैं उसके धूद्रिशन के चाहिक मैझ का झाल सब्के फालताना का भ है और मुझे अल्ला के शुक्तान के हर सूबे में हर अलाके में जाने का मौक्ता है कि बुल्किस्तान हो के पीजे हो कि अधिया है हर जगा पे यह नहीं टेलेंट बित्रा बढ़ा है सिर्फ यह है कि स्टेलेंट को मुश्तवे करने की दुरूरत है वक्त नहीं है वरना सिर्फ मैं आपको बुल्किस्तान के दूठ रास खलाकों में जो बच्चे जिसके पास वसायल नहीं है वो उनकी सोश और फिकर वो और उनकी जहानत जो एक बाल ने कहा था कि फितरत के मखासिद करता है नहीं कि बाल ने जह मरदे सहराई मरदे को हसानी तो यहां जहनी तो पर वह अगर चाहे बाल ने ले खुतनी है पीस्टना और जान और जाता हूं और वहां के बच्छों से मिलता हूं तो इस मुल्का मुस्टबिल रो के रोशन तर है कि यहीं तरह नहीं एक सब्सक्राइब नहीं करता हुआ है अपराद के हाथों में अख्वाइन के तक तक अब तक दिए ये शेयर वाज समय जाता है कि फाल कर शेयर नसीं के नौजमानों के लिए तो मैं हाति-उसितिय की तरफ जह हो गूंगों उसमथ क्या इस शेयर का में जो खिदाब किया गए वो इसमें बच्चों को शामिल किया तकता है या ये सिरफ नौजमानों को गागे है कि हद्पर्द मिल्नत के मगदर का सिकारा हाति-उसितिकी साब बहुत शुक्रिया अंसारी साब ये हमारे जो नौजमान पीछे बैठी में इधर सामने आ जाए यहां इस तरफ आजाए अभी प्रोफेसर अंसारी साब ने आपको जो शेयर सुनाया है अफराद के हातों में है अक्वाम की अधर पर्द है मिल्लत के मुगदर का सितारा अब अधर में इन अशार को समझना बड़ा मुश्किल हो गया है इसलिए मुश्किल हो गया है कि उर्दू हमें नहीं बढ़ाई जा रही है और उर्दू के अलफाल इस्तेमाल करने छोड़ दिये गया है और हम कोई जुमला ऐस अधर नहीं बोल सकते कि जिसमें अंग्रेजी शामिल नहीं हो तो इसलिए एक दुश्वारी पैदा होती है ये बड़ी एक दिल्चस्प नजमाल के आखरी जो मजमुए में मगाने इजाद में शामिल है और इस नजम का हुद्वान है उड़े बलोच की नसीहत अपने नजम और नजम का जो आखाज होता है वो भी बहुत दिल्चस्प अंदाजने होता है वो उसे अपने बेटे से उड़ा बलोच ये कहता है कि दुनिया के तमाम चीज़ें जो हैं वो हमारे इस इस अलाके के मकाबले में हमारी इस जमीन के मकाबले में वो बिलकुल कुछ भी नहीं है है हमारा जो अब आजकल जो एक रवया बन गया है कि हमें दुनिया की तमाम दुनिया की चीज़ें अच्छी लगती है लेकिन अपनी चीज़ें अच्छी नहीं लगती है अलामा अकबाल ने इस तास्र को नौजवानों से खत्म करने की कोशिश की है ये नजम मुझे पूरी याद नहीं है लेकिन अब अमसारी साहब ने चुके ये मौज़ू छेड़ दिया है तो मेरा ख्याल ये है कि इसी मौज़ू पर आप से बात की जाए वरना इकबाल का जितना भी पैगाम है वो सिर्फ आपकी अमर के लोगों के लिए है और क्यूं है वो इसलिए है कि इकबाल जैसा कि अभी डॉक्र साहब ने ये फरमाया कि वो मुस्तक्बिल के शायद है वो बहुत दूर तक देखते है उनको मालूम था कि दुनिया में अब क्या होने वाला है तो जो कुछ होने वाला है उसके लिए वो अपने नौजवानों को तैयार करना चाहते था उन्होंने नौजवानों को ये पैगाम दिया था कि अट के अब बजमे जहां का और ही अंदाज है उट के अब बजमे जहां का और ही अंदाज है मश्रिकों मगरिब में तेरे दोर का आगाज है आप आपके उरूज का जमाना आ रहा है और उसके लिए वो नजवानों को तैयार करते से वो नजवानों को जिस तरह डॉक साब ने कहा कि उन्होंने शाहीन करार दिया शाहीन उकाब बास आपने देखा होगा वो कहते हैं कि उकाबी रूफ जब बेदार होती है जवानों में उकाबी रूफ का मतलब कि उकाब जैसा जजबा जब आपके अंदर पैदा हो जाए उकाबी रूफ जब बेदार होती है जवानों में नजर आती है उसको मंदिल अपने आसमानों में यानि बुलंदियों पर जाते हैं इकबाल का जो खुद्वे इलाहबाद है वो अगर आप पढ़ें तो उससे आपको ये अंदाजा होगा कि इकबाल ने एक ऐसा नजरिया पेश किया था इस قوم के सामने कि उसके बाद से एक अजीम और शान तहरीक मुसल्मानों में चली सबसे पहली बाद तो उन्होंने ये कही कि ये जो हमारा आकिदा है हम जो पढ़ते हैं ला इलाहा इल्ला मुम्मद रर्सुल्ला ये जबानी पढ़नी की चीज़ नहीं है ये एक जिन्दा ताकत थे एक गुवत है जिन्दा गुवत थी जहां में यही तोहीद कभी आज क्या है फक्त एक मसाला इल्म कलाम और मैंने आए मीरे सिपाः तेरी सिपाः देखी है तुल हो अल्लाह की शमशीर से खाली है निया तो एक बात उन्होंे ये कही थे जिन्दा ताकत है हमारा कल्मा और ये नाफिज हो सकता है ये अमल में आसकता है दूसरी बात उन्होंे ये कही ये जो इस कल्मे के पढ़ने वाले लोग है वो sब एक गौम है और कौम की यानि नेशन की जितनी भी डेफिनेशन्स हैं गौम की हर तारीफ पर ये लोग पूरे उतरते हैं इनका एक अकिदा है इनका रहने सेहने का एक तरीका है इनकी एक तहजीब है इनका एक तमद्दून है इनकी एक जबान है और नहीं है इनके पास बड़े सगीर के इन मुसल्मानों के पास इस पौम के पास अगर कोई चीज नहीं है कम है तो वो सिर्फ खिते जमीन नहीं लहाज़ा हमें एक अलग खिते जमीन चाहिए ये अल्लामा एकवाल ने 1930 में इलाहबाद ने ये खुद्बा पेश हो उसके बाद से आप ये देखें कि एक जबरदस तहरीक चल पड़ती है 1930 से पहले हमें मुसलिम लीग का किवदार अवाम में नजर नहीं आता लेकिन 1930 में जब अल्लामा एकवाल ने ये नक्ते नजर पेश किया तो उसके बाद से एक जबरदस तहरीक चल पड़ी कि हम को एक अलग खिता जमीन चाहिए जिसमें हम अपनी तहज़िब, अपनी सकाफ़त, अपनी तमद्द, अपने अकायद के मताबिक जिन्दगी गुजार सके तो वो जो जिन्दगी गुजारनी थी उसके लिए अलामा अकबाल ने मुसल्मानों को तयार किया और खास तर पर नौजवानों को तयार किया तो उसमें एक सबसे एहम जो नजम है वो आपको जरूर पढ़नी चाहिए बांगे दरा में है सिताब जवानान इसलाम उसमें उसमें वो आपको आपकी अपनी पोजिशन अपनी शनाख अपनी पहचान अपनी आइडेंटिटी वो बताते हैं कि आप है कौन कोई मामूली चीज़ नहीं है आप दूसरी कौनों की तरह एक आम फर्द नहीं है वो कहते हैं कि कभी ऐ नौजवां मुसलिम तदब्र भी किया तूने तदब्र यानि गोर, फिक्र, सोचना कभी है नौजवां मुसलिम तदब्र भी किया तूने वो क्या गर्दू था तू जिसका है टूटा हुआ तारा गर्दू कहते हैं आस्मान को और आस्मान पे आप देखें तारे की बलंदी पे होते हैं तो आप जिस आस्मान के तारे हैं उसमें बड़े बड़े लोग थे खालिद बिन वलीद, तारिद बिन जियाद और उमर इबन खताब और अली इबन अभी तालिद और ये वो आस्मान था जिसके तूटे हुए तारे आप हैं, तुझे उस कौम ने पाला है आगोशे महबत में पुचल डाला था जिसने पाउं में ताजे सरे जारा आगोश जोली माबाप बच्चों को अपनी बोज़ में बिठाते हैं, प्यास से उनको परवरिश करते हैं तो ये जो कौम है जिसने आपको एक अकीदा दिया है, जिसने आपको तहजीद दिये, जिसने तमीज दिये जिसने जिसने अपको अपनी उस गोध में पाला है उस कौम ने गोध में पाला है कि जिस कौम की तापत का ये हाल था कि उसने जारा जैसे बाक्षा का साज अपने पैरों से रूंदिया था अपने कद्यों से रूंदिया था जारा कौम था जारा एरान का बाक्षा था और एरान उस जमाने में बहुत बड़ी ताकत थी उस जमाने में दो तीन ताकत थी यूम था एरान था यूम था तो जैसे आज में आज बहुत त मुसल्मानों का काम ये था उस जमाने में भी और आज भी मुसल्मानों का पर्द ये जब हम ला इलाह इल्ल्ला तो इसका मतलब ये होता है कि अल्लह के सिवा कोई कोई हुकम देने वाला नहीं है, कोई हुकम चलाने वाला नहीं है, तो हुकम अगर चलना चाहिए, तो अल्लह का हुकम चलना जाहिए, किसी इंसान का हुकम नहीं चलना चाहिए, अग्बाल की पूरी शायरी में आपको ये बात मिलेगा, तो वो कहीं हैं, कि इंसानों को हाकिम यह बाकि बुताने अजुनी। कहते हैं, यह स्यासी नज्म का शेयर है। यह स्यासी नज्म का शेयर है को सलाता अभी मुशली जाएंगे। युदुन मान उस माजमे में पी यह करते थे जब जाते थे किसी ब्लोड के सामने एपना वक्त लेकर अपना नश्कर लेकर तो ओर उनके सामने तीम बातें पेश करते थे एक बात ये कहते थे कि अल्लाओ की हुक्मरानी खोगोन कर लो उन्लाओ के अहकाम के मताबिक जिंदगी गोजारो हर पानुन अग्ला तो मताबिक चलाओ तुम हमारे भाई लो अगर ये बात तुमें मनजूर नहीं है तुम लाओ अपना सारा इंतिजाम सारी हुकमत हमारे हुआले करो हम उसको अल्ला ताला के होकम के मताबिक चलाएंगे और तुम हमें उसका खर्चा जो के जिजिया कहलाता है इस तरह मुसल्मानों पर अल्ला ताला ने ज़कात पर्स की है उसी तरह गहर मुसल्मों से ये जिजिया लेकर की ये काम चलाया जा अगर ये दोनों बातें मनजूर नहीं हैं तो आजाओ मैदान में जंग करो जो जीतेगा फिर वो हुकमरा होगा वो हुकूमत करेगा तो इसी तरह इरान के सामने भी ये तीनों बातें पेश की गई उनके बादशाह ने बुलाया इनके वर्त को हदरत साथ बिन अभी वकास रूजियाला अन्हों वहाँ पर लश्कर लेकर गए थे जब उन्होंने बुलाया तो हदरत रवई बिन आमिर गए बिलकल सीदे सादे लिबास में कोई बंठन करके नहीं कोई सूट पहन कर नहीं कोई शान शौकर का मजाहरा करके नहीं सीदे सादे लिबास में गए और एक घोड़े पर सवार थे उनके हाथ में नेज़ा था वो गए उन्होंने अपने घोड़े की लगाम उनके दरबार के अंदर ले जागर के बंढ़े और नेज़े से उनके कालिमों को छेचते हुए ये बताते हुए कि तुमने दरबार सजा रख रहा है ये सारा इससे हम मतासिर होने वाले नहीं है वो यज़िद कर्द का दरबाद सा वहां पहुंच गए और उसके सामने जाकर खड़े हुए तो उसके उपर खौफ तारी हो गया वो कांपने लगा और उसने कहा कि इन दूर खड़ा को तो पूछा कि तुम यहां क्यूं आए हो तो उन्होंने वो तीनों बाते हैं इनके सा खड़ा कर मुल्क है वो बाशाहत खतम हो वो भाब गए मुल्क छोड़ करके चले गए और वो सारा तक्त ताज और सोना चांजी ज़िवरात ये तमाम चीज़ें अधरत उमर रजिल्लाव ताला हो के दरबार में लाई गया है तो पाल कहते हैं कि तुझे उस आम ने पाला ह आगोश मुखकत में उचले डाला था जिसने पाउं में ताजे सरेदारा फिर इस नजब में मुसल्मानों के और बहुत सारी खूबियां बयान की हैं कि उन्होंने किस तरह इस दुनिया के अंदर अल्ला ताला के हुक्म के मताविक हुक्मरानी करने के उसूल बनाए और इन जितने भी आपके सोशल साइंसेज हैं सिविक्स हैं ये तमाम चीज़ों को उसमें फरोग दिया गया और एक बड़ी आपको मज़ेदार एक तिंचस्प बात बताओं आपको कि हमारा जितना भी निजामे तालीम था मुसल्मानों का उसमें ये होता था कि तालीम के तमाम इ और इसके साथ साथ तालीम इल्मों को पैसे दिये जाते थे वजीफ़ा दिया जाता था तालीम इल्मों को तो कहते हैं कोई भी आए तालिम हासिव करने के लिए उसका तमाम खर्चा उसका लिबास उसकी किताबें और बाकि जितने भी खराजात होते वो सब हम देंगे तो इसलिए हस्पानिया में इस्पेल में यॉरोप के तमाम अलाकों से लोग आते थे और वो पढ़ते थे और पढ़ने के बाद जब उस्ताद को ये अंदादा होता था कि ये शफ्स इसकाविल हो गया है कि अब ये भी इसी तरह काम कर सकता है जिस तरह मैं करता हूँ तो असात्रा मिल करके ये तैय करते थे तो उसको एक सनब दी जाती थी और वो सनब कैसे दी जाती थी उस्ताद मुह्तरम जो है वो अबा अबा पहन करके साफा सर पे बांग करके खड़े होते थे और उसको तालिबिल को भी अबा अबा पहनाई जाती थी और साफा मुस्तर पर बांगता था जिसका शिम्रा लेटा रहा होता था और उसको सनद भी जाती थी और उस्ताद ये कहता था कि मैं तुम्हें इजासत देता हूं कि ये तुम्हें पर पर प्रश्च क्या दिया है यॉरप ने ये बिल्कुल इसी तरह कॉपी कर दी और आप आज भी देख रहे हैं कि जब कॉन्वोकेशन होता है तो उसमें उस्ताद मोतरा में गाउन पहनते हैं सर पे खुद रखते हैं जो जब बॉन्टे डिगरी लेने वाला होता है वो भी गाउन पहनता है और सर पे खु खुद तक खुदना लटक रहा होता है और उसक्त उनसे ये कहा जाता है कि आप ये तमाम अश्तियारात इस्तेमाल कर सकते हैं तो इकबाल ने वो तमाम चीज़ें आपको याद दिलाई हैं लेकिन एक और चीज़ एक चीज़ बहुत अफसूस करती है एक बात को वो ये कहत हैं कि हुपूमत का तो क्या रोना कि वो एक आर्जी शेहती है अग्तिदार दुनिया में कभी किसी को मिलता है कि आपकी पैदाईश से कुछ पहले यहां पर एक बड़ा जबर्दस्त तापतवर मुल्ट था यूनियन नाफ सोबियत सोशलिस्ट रिपबलिक और सुपर इस तरह दुनिया में उरूज को जबाल आता रहता है और बहुत से लोग जो पस्त और पस्मांदा होते हैं वो उरूज से पहुँच जाते हैं तो अगर मुसल्मानों से एक्ष़गार हुकुने कोई बाता है हुगूमत का तो क्या रोना कि वो एक आर्जी शेह थी नहीं द सब्सक्राइब करें हैं तो के तरह करता हैं। लगी नरा के छुर्द झाल है कि मोरें दूंसी हां करी छोर्वन की लार कई खिरह कों हिन्से ed我们 खblicणल में खरेहां कि दी और को फिल्सा आनी आरिगा, हो जिती नखेना हुंडा है कर दो कि अपहा हुआ है जिसके हांद आप आपद है जाओ है जिसमें वो ये कंसा है कर दशक्त से कंसा दे दिगा भीन हो जिसमें वो पर जो है कि अपने जोगे निन वे दो दुट जोगे इसना की रिए करें सिहले कि ओढ़ेखे में वेले किया है अजय क्या सब्सक्राइब करें है अजय के लिए कि भाद बार बातों आज है पर परिवी पर एक टार है जाके किना पर आच्चे में वे दोस्स किना है एकभाल का जाहिए राचकर क्या करा है तो रहा कि भाई वो पेस्ट पेश्ट पेस्टेश अप्डेट करना है इसको छोड़ो तो असलिक मैं अच्छों से भी सावाल नहीं कुछा तो अगर किसी बच्चे को कोई सवाल पूछना है एक या दो सवाल पूछना है तो सवाल पूछना करें समाल तो इसकिदा उपी है अब बच्चे कोश आई तो आइंड न आता रोमा है अब सर्माइजे आपसा वजरात को बहुत शुक्रिया हमारे महमानाही करामी को ऊच्छिया और बच्छे यह गटेंगे इस बाल को समझ के जाएंगे हम जा रहे हैं एंग इस हम नहीं है आप जरा बखी रिए मेंच्छा साब को साजरा स्वासा करते हैं इस पी जो ताली मेंदी है वो जुदा गोई के हो रहे दिती है दूसी जी प्रेशन होंगा एक बहुती आप्टी प्रमाए हाँ पे रोग्सिमें राखे हुए तो इकबाल का जो सब्रे तालीम है उस होदे से भी हमाई को जीएगा और जन्द और सवालात या इस ताइस पर भी हम बात करेंगे जिस मद्रूब कि आप बात करने हैं और पिछले साथ जिए एकबाल का हमाले से इस परीए है चीमों स्पीज पर गिए हैं इस मुद्रूब को जाद में इस बात करेंगे इस मुद्रूब को जाद में इस बात करेंगे एकबाल जो आजाद पाकिस्तान में प्रेड़ा नहीं है टिए पोलां हिंदृस्तान कांद रोपी है और क्याम साक्सान से पहले हैं तो इसका मतलब यह हैं कि वह सुरत हाल जो अब आप उठाना चाहते हैं इस तनाजर को जब आप अपने जहन में नहीं रखेंगे तो आप अद्वार को समझ नहीं पाएंगे इस वाद लिए बटन की वहीं एक वाद है जो पहले सारे जहान को अपना वतन है और यह नहीं कहता इंसानी स्था पे सोचेंगे वाद है और यह कहता है कि जितनी जी मसाइब है इस वज़जा से एक इसमें तक्सीम बहुत जादा है वह दिना है लेकर वही एक बाद आजान एक एक एसी कोमिया के तत्वब जोच करता है जो मुझमाना भी दिना तो इसके पीछे भी जरा समझने वाली बाद है तो क्यादिए देखिए यह बने सब्सक्राइब दोता है इसमें मुझमानों को दान रही है तो तो उनकी अपनी एक नफिया सब्सक्राइब देखिए तो यहां आरेने वाला जो हिंदू था जो दूसरी अपनी वो गुलामी की जिद्देगी बहराल गुदा रही है तो मुस्मानों के मुकावले में वो उस तरह की मुश्यादी सब्सक्राइब कर रही है लेकिन जो गंग्रेज आया तो यह साइज अ सियाद में सबसे ज़्यादा जैसे बिच्चा लगा है वो मुश्मान है तो इसलिए एक तो वो अकलियत में थी अकलियत में रहे और उन्हें खौफ प्रदा हो गया अपनी जगह को तो वो नहीं मुकाबला कर सकेंगे और ऐसा हुआ भी हिंदू के लिए जा दूसरी अक्रा वो पहले पासी सीखा करते थे अब वो अंग्रेजी सीखने लगे उनकी तो पहले भी गुलाम थे अंग्रेज आया तो फ्रेपी गुलाम है लेकिन वो उनके लिए लुए इसलिए निकलने शुए लगा है कि अध्यू मैदान थी अपनी पास्टप्री पिसको बिकार वहा आ अध्यू आप ने एक ऐसी सुबश्ट चाहल में पहुंचना है जिसमें आप गुलामी के अधर के लिए और उसमें फिर रिश्यू से लोग आए तो वो जो गुलामी को तो एक हाद तक तबूल कर रहे थे लेकिन साथ ही साथ वो चाकरते भी जदीर कारीम भी और वो एक पामरा हैं पच्ड़े हुई हैं उन्हें कोई मुझे सर नहीं आ रहे एकवाल ने पहले सोचा कि यह जो इनसानी सवता पर जो एक तख्रीकार का या बड़े लिखने वाले एक अधिव का परिज़ा हुआ है वो उसने पसावर भी पेश लिए और